अद्योगों की नगरे भीलवारा में अद्योगों की तरक्की के सासाथ पॉलुशन का संकट मन रहा है। ऐसे में भीलवारा के कुछ अद्योग पतियों ने सघन वन लगाने की शुरुआत की, समा सेवी विनोध मिलाने की पहल पर अपना संसान का गठन किया गया और उद्योगीक एकाईउं के आसपास खाली पड़ी भूमी में सगन वन लगाने का काम किया गया साल 2010 में शुरुआत के बाद से यात्रा में अब तक 20 लाग पोधे लगाये जा चुके हैं परियावन प्रेमियों के मदद से अपना संसान ने भीलवाडा में अब तक 100 सघन वन बनाए हैं इनमें से एक सघन का जैसली अमारे सेयोगी नवीन जोशिर आज हर्यावले म हम उसकर तेहंवार है हर्यावले मह उसकर तेहंवार के सासाद आज 30 एक अदिवसे तो आप जानते हैं बिलवाडा कप्रा नग्री और युजोगी नग्री तो विकास विकास के सासाद पॉलिशन भी पढ़ रहा है अभी हम खड़े एक सगनवन में, जो आप देख सकतो मेरे पीछे सगनवन है, सगनवन में करीब तीन सो से जादा पोदे एक साथ लगाया जाते हैं, इस तरह का सगनवन यहां पर बिलवड़ा में तैयार किये गए हैं, और करीब सो सगनवन अपना संस्तान ने तैयार कर दिय पिनुजी किते पोदे के लक्ष के साथ काम किया आपने हैं, मेरा व्यक्तिकत लक्ष एक लाग पोदे लगाने का था, 2010 में सोचा था, 2013 तक मैंने एक अजार पोदे लगाया तो फिर 2013 से हमने परियावन समर्दन संस्तान मनाया, उसके माध्यम से तीन साल से हमने 80,000 पोदे 2016 में अपना संस्तान अमरिता देवी परियावन नागरिक संस्तान का राजस्तान लेवल पर गठन किया, उसके भीलवड़ा में 2,00,000 पोदे अब तक लगा चुके हैं और 20,00,000 राजस्तान में लगा चुके हैं परियावरन के जितने पार्ट है, पानी हो, पोदा हो, पोलिथीन हो, यह सब प्रकार के विशे हम ले रहे हैं, लेकिन सरवादीक विशे अभी पोदे पर कंसेंट्रेशन करने से, ओक्सिजन वाला समश्या, वाटर लेवल जो निचे जा रहा, उसकी वाटर प्योरिफाई यह सारे विशे इसे कवर हो रहे हैं, जैसे बाइव डाइविरसिटी वाला विशे हैं, अभी पक्षी नहीं मिल रहे हैं, फल खाने वाले 80% पक्षी समाप्त हो गए हैं, तो इसके लिए जेव विविद्धा के लिए सब जो जो इसके जानकार लोग हैं, भार राजस्तान क एक्सपर्ट लोग उनकी राही है कि विविद्ध प्रकार के पोदे लगाओ, पक्षी को बारा महीने खाने को नहीं मिल रहा है, यह समश्या हो रही, तो फिर हमने एक सगनवन का कंसेप्ट मियावा की जंगल जापान का जो है, वो कंसेप्ट हमने एडोप्ट किया, एक सग करके आया है, आज भी देख सकते हैं, कोई भी आवे भिलवडा उनका वेलकम है, इसमें सड़ते बगरे कुछ कड़ी रख रखी बताते हैं अपना संस्तान ने, क्या ऐसी कड़ी सड़ते हैं तो आम आदमी आपसे बसता भी है, और कुछ लोग जो धरातल पर काम करने वाले हमारे तीन नियम है, पहला है सेवावरति कारेकरता जो संकल पर लेगा कि दो साल तक हम इसको बच्चे की तरह पालेंगे, दूसरा होता है उसकी सुरक्षा वाला विशे, ट्रेगार्ड या बाउंडरी जो कुछ भी हो, और तीसरा होता है सेवा रूप में पानी, उसकी जल परिणाम आ रहे हैं, उनका उद्देश केवल पोदे वित्रेत करना नहीं, निसुल पोदे देने के साथ साथ में, एक संकल पित परियावन कारेकरता और सेवा भावी तैयार करना भी उनका उद्देश है, जिससे ने केवल पोदा लगाने के बाद में भूल जाने वाले ल